हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो सबसे पहले अपने मुबाइल पर पाने के लिए बेल आइकन को दबाएं प्सपी का ये पॉलिटिकल मुव खीक वैसा ही था हैरान करने वाला रहा जैसे उन्होंने लोग सबाचुनाओं से पहले सपा से गडबंदन करके किया था तब अखिलेश दिंपल को भतीजे और बहु मान कर सालों पुराने दुश्मनी को भुला दिया था सब कुछ भूल कर दोनों को आशिवाद देने में भी पीछे नहीं रही लेकिन लोग सबाचुनाओं के परिणाम आने के बाद सपा वस्पा गडबंदन को लेकर उनका स्टेंड उतना ही चौकाने वाला था जिसके बाद ये बाद सावित हो गई जो बीएस्पी परमुक मायवती के बारे में राजनीतिक पंडितों ने कही थी वही बाद सियासत की सितर पर सामने आ गई कि मायवती सियासत की वो माया है जिसे समझना आसमान को जमीन से मिलाने जैसा है मायवती की पार्टी BSP आर्टीकल 370 पर BJP के साथ है आर्टीकल 370 पर मोधी और शा को मायवती का पूरा समर्थन मिला राजसभा में इस मसले पर चर्चा के दौरान BSP के राश्चिप मासचीव सतीर चंदर मिश्रा ने पार्टी के स्टैंड को किलियर कर दिया क्या दिया कि केंद सरकार के इस फैसले का BSP समर्थन करती है बनाएं वहाँ पर के बाशिंदे बने वो हग उनका अभी तक छिना हुआ था लेकिन इसके आने के बाद इस देश के जितने भी माइनॉरिटी के लोग होंगे जलित होंगे बैकवर्ड होंगे जो देश के और कोलों में रहते हैं जो ज़्यादा संख्या में है बैस्पी ने आर्टिकल 370 पर के इंदर की फैसले का स्वागत किया है कहा जम्मू कश्मीर से अनुच्छेत 370 हटा जाने के लिएकर बसपर सरकार के साथ है बकौल सांसर सतीच चंदर मिश्रा उनकी पार्टि इसका पूर्ण समतन करती है बैस्पी चाहती है कि बिल पास हो उनकी पार्टि धारा 2370 बिल और अन्य विधेक का कोई विरोध नहीं कर रही है जब राज्यस्वा में सतीच चंदर मिश्रा बैस्पी का स्टेंड रहे थे तो विपक्षमे से एक धड़ा उन्हें त्येक तही रह गया वहां सांसा सोच भी रहे होंगे समझने की कोशिश भी कर रहे होंगे आखिर मैयावती ने ये मायाजाल क्यों बुना क्या राजनितिक मजबूरियां या महत्वकांशा रही होंगी जिसकी वज़ा से उन्होंने उसी मोदिशाह की जोड़ी के फैसले का सौगत किया जिन्होंने कुछ महिने पहले लोकस्वा चुनाओं की दौरान अक्सर पानी पीपी कर खोसर करती थी फिर क्यों उन्ही का साथ दिया क्या वाकए में मैयावती अनुचेत तीसुसतर को हटाने के पक्ष में थी